Hello, good morning friend, my name is Mohsin Sayyed and welcome to our Udaan Academy. तो चलिए देखते हैं what we are going to study today. आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आज का हमारा ये जो लेसन रहेगा ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड रहेगा, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा आपको इसमें समझने में, सुनने में और देखने में भी। यस जी हाँ। So today we are going to study our first history topic of standard ninth. आज हम नौवीं कक्षा का हमारा पहला इतिहास का लेसन देखेंगे। ओके, तो हमारे लेसन की शुरुआत होती है टाइटल से the French Revolution. The French Revolution हमारा ये पहला टॉपिक है, हम आज ये टॉपिक शुरू करेंगे। चलिए सबसे पहले हम जाते हैं आज इस टॉपिक के INTRODUCTION में। हम देखते हैं आज का हमारा ये टॉपिक कहाँ से शुरू होता है, कौन सी ऐसी चीज़ इस घटना के लिए कारणीभूत है और इम्प्लीमेंट है और इसका क्या एक आउटपुट है, आउटपुट है और क्या इम्पैक्ट आगे चल के होने वाला है। हम ये सारी चीज़ें आज इस टॉपिक में जानेंगे। तो सबसे पहले आज हम देखेंगे इस पार्ट वन में, ये हमारा पार्ट वन रहेगा। सॉरी मैंने यहाँ पार्ट वन लिखना भूला मैं, ठीक है, I wrote here part one, ठीक है। ये हमारा आज का पार्ट वन टॉपिक है इस लेसन का। तो INTRODUCTION क्या हुआ था? 14 जुलाई 1789 the city of Paris was in state of alarm. Paris में 1789, 14 जुलाई 1789 एक इवेंट हुआ, एक घटना हो गई। उस दिन आतंक का माहौल छा गया पेरिस शहर में। सुबह सुबह जब लोग जागे, लोग अपने घरों से बाहर निकले तो देखा लोगों ने कि एक आतंक का माहौल छाया हुआ था। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है। अब मैं आपको ये समझाता हूँ कि आज हम ये लेसन किस ढंग से और किस अंदाज में पढ़ रहे हैं। जैसे मान लीजिएगा फ्लैशबैक में आप मूवी देख रहे हैं, जैसे आपको याद होगा आपने बाहुबली फिल्म देखी होगी, तो पहले घटनाएँ होती हैं, पहले the things will the events were happen, पहले घटनाएँ होती हैं, उसके बाद फिर हीरो या वो जो, जो, जो भी कटप्पा कड़प्पा है वो सीन को याद करता है, फिर वहाँ से फिल्म स्टार्ट होती है। पहले क्या हो रही है कि घटना है कि ये चीज़ ऐसे घटना हो रही है, फिर वहाँ से चीज़ें समझने के बाद फिर बैकग्राउंड में जाके चीज़ें स्टार्ट हो रही है। समझ में आया? मतलब आज हम क्या देखेंगे सबसे पहले कि ये इवेंट स्टार्ट हुआ, ठीक है, ये इवेंट रिवोल्यूशन स्टार्ट हुआ, इसके बाद जब हम हमारा यूनिट स्टार्ट करेंगे उसके बाद हम देखेंगे कि ये जो इवेंट हुआ ये क्यों हुआ, इसके पीछे के रीजंस हम यूनिट वाइज यूनिट वाइज देखेंगे। आपको समझ में आया कि हम इसको कि-, किस तरह से फ्लैशबैक की मूवी की तरह देखेंगे। अचानक से ट्रेन में आप मान लीजिए चेन्नई एक्सप्रेस में देखा है ना, शाहरुख खान जा रहा है और चीज़ें सारी हो रही है, फिर अचानक से वो ट्रेन में वापस आता है, उसका माइंड उसका, अ, कहाँ पे आता है माइंड वापस ट्रेन में आता है, फिर कहानी आगे शुरू होती है। उसी तरह, ठीक है, ये एग्जाम्पल मैंने दिया, उसी तरह हमारा इवेंट हम समझेंगे। पहले 14 जुलाई 1789 इंपॉर्टेंट डेट है। इस दिन एक इवेंट हुआ, पूरे पेरिस शहर में एक आतंक का माहौल छा गया। अब किस वजह से छाया? The king had commanded troops into city. अब वहाँ का जो राजा था, वहाँ का जो किंग लुइस सिक्सटीन था, उसने क्या, या जो भी था, वहाँ के राजा ने क्या आदेश दिया, वहाँ की आर्मी को शहर में घुसने का आदेश दिया। ठीक है, पहली घटना 14 जुलाई 1789, the alarm were there in Paris, आतंक का माहौल छा गया था पेरिस में, क्योंकि राजा ने, वहाँ के राजा ने आर्मी को शहर में घुसने की इजाज़त दे दी, परमिशन दे दी, और आर्मी अब क्या हुआ, शहर में आर्मी दाखिल हो गई, आ चुकी। Rumour spread order to open fire. अब वहाँ पे क्या हुआ, देखिए ये सारी घटनाओं किस तरह से एक अफवाह फैली। कौन सी अफवाह फैली कि वहाँ पे अफवाह ये फैली कि राजा ने जो आर्मी भेजी है, अब राजा ने या राजा उन आर्मी को एक ऑर्डर देने वाला है, कौन सा, गोलियाँ चलाने का या फायर करने का आदेश देने वाला था या देने वाला, ये एक अफवाह फैली। हालाँकि ऐसा कुछ नहीं होने वाला था, जो हम आगे हमारे यूनिट में देखेंगे क्यों भेजी थी आर्मी, क्या रीजन था। तो यहाँ पे लोगों को क्या लगा, अब राजा ने आर्मी भेजी है हमें मारने के लिए, अब वो गोलियाँ चलेंगे। अब ये अफवाह, ये डर से यहाँ पे क्या हो गया, 7000 men, man and women gathered, 7000 लोग टाउन हॉल की तरफ आए और इकट्ठा हुए। अब यहाँ पे एक साथ ये 7000 लोग आने के बाद इन्होंने क्या किया, decided to form a people militia. अब मिलिशिया एक या मिलिशिया एक वर्ड है यहाँ पे कि क्या होता है कि लोगों की आर्मी, लोगों की आर्मी, लोग अपने आप में एक आर्मी बनाते हैं। हालाँकि they are not selected by the army, but they started themselves only to making the army groups. अब लोग यहाँ 7000 मैन वुमेन इकट्ठा है। अब इन्होंने क्या किया, अपनी एक सेना बनाई। अब क्यों सेना बनाई, point to be noted here. अब सेना इसलिए बनाई क्योंकि उस आर्मी से इन्हें लड़ना था। अब इन लोगों ने अपनी सेना बनाई। अब यहाँ तक बात क्लियर है, राजा ने आर्मी भेजी, लोगों ने डर और अफवाह के कारण अपनी आर्मी बनाई, एक रूमर फैला, डर फैला। अब आर्मी बनाने के बाद decided to form a militia, army अपनी आर्मी बनाने के बाद इन्होंने क्या किया, अब इनको क्या था कि अब ये जो आर्मी आ रही है, अब इससे हमको लड़ना है, we have to tackle with them, we have to fight with that army. So for tackle to fight with them for battle we need ammunition, we need guns, है ना। अब उनसे लड़ने के लिए हमें हथियार चाहिए होंगे। अब ये हथियार कहाँ से मिलेंगे इन लोगों को? So they decided to attack on administrative offices. अब इन्होंने क्या किया, जो सरकारी कचहरी थी, सरकारी ऑफिसेस थे, इन पे अटैक करना शुरू किया। क्यों? बिकॉज दे थिंक दैट कि जो भी अम्यूनेशंस है यहाँ से हमको मिलेंगी, जो भी हथियार है, गोला बारूद है, ये सारी चीजें हमको यहाँ से मिलेंगी। So that's why the people started to attacking on the administrative offices. बात क्लियर यहाँ तक है, ठीक है। Then what happened, demolishing of fortress, prison, Bastille in search of ammunition. अब साथ में जितने भी बहुत सारे वहाँ जो ऑफिसेस थे, गवर्नमेंट ऑफिसेस थे या किंग के अंडर, सभी पे अटैक किया। और सबसे बड़ी जो इंपॉर्टेंट घटना यहाँ पे हुई, the event, important event happen here, they attack and demolish the Bastille fort और बेस्टाइल फोर्ट।
यहाँ पे एक वर्ड है, if you see fortress prison, fortress prison मत, मतलब कैदियों का तुरुंग, कैदियों का जेल, जहाँ पे कैदी रखे जाते थे वो BESTILLE FORT उसे कहते थे। BESTILLE FORT था जहाँ पे कैदियों को उस किले में रखा जाता, वो किला जहाँ कैदियों को रखा जाता है, फोर्ट्रेस प्रिजन। ठीक है, बात क्लियर है इस वर्ड की। तो अब लोगों ने इस पर अटैक किया and they kill the commanding officer, वहां का जो जेलर था उसे लोगों ने मार दिया। Why? In search of ammunition. Why they attack in BESTILLE FORT? In search of ammunition. हथियारों के लिए उन्होंने, हथियारों को ढूंढने के लिए उन्होंने BESTILLE FORT पे अटैक किया। दे डिमोलिश, उन्होंने BESTILLE FORT को तोड़ा, तोड़ा, बैस्टिल डिस्पोटिक। अब देखिए, demolish BESTILLE FORT, demolishing BESTILLE FORT को तोड़ा और वहां के जो प्रिजनर्स थे, दे रिलीज दैट प्रिजनर्स, उन वहां के प्रिजनर्स को, वहां के कैदियों को छुड़ाया। अब ऐसे कितने कैदी वहां पे उस वक्त थे? उस वक्त सिर्फ सात कैदी वहां पे कैद थे BESTILLE FORT में। और BESTILLE FORT को उन्होंने वहां से कैदियों को छुड़ाया और BESTILLE FORT को क्या किया उन्होंने, तोड़ दिया। Why they destroy और demolishing BESTILLE FORT? Yes, अब BESTILLE FORT को तोड़ा क्यों? Because Bastille is, BESTILLE FORT is despotic power of king, it is a symbol of despotic power. अब despotic power क्या है? despotic power मतलब एक, जैसे मान लीजिए तानाशाह, एक हुकुम शाह, जुल्मी राजा। लोग already facing problem and they much more become angry with this, with this incident. Okay, पहले ही गुस्सा थे, अब और ज्यादा गुस्सा हो गया किस पे? किंग पे। अब वो राजा पे तो अपना गुस्सा नहीं निकाल सकते। So what they did, they attack in search of administrative offices और BESTILLE FORT और any other offices. Why? Because they are a symbol. एक राजा का प्रतीक माना जाता है ना किला, तो अपना सारा गुस्सा वहां पे उन्होंने निकाला and they destroy the BESTILLE FORT and Bastille demolish stones, fragments, sold to keep a souvenir. And after the demolishing what they did, they sold the stones and whatever the materials. Bastille किले को तोड़ने के बाद वहां की जितनी भी चीजें थी, ईंटें, पत्थर, उन सारी चीजों को ले जाके वो मार्केट में बेचने लगे। अब मार्केट में बेचने क्यों लगे? अपना घर बनाना था या पैसे कमाने थे? नहीं, एक सोविनियर है। यहाँ पे वर्ड देखे आपने, सोविनियर बुक में है आपके, आप देखोगे सोविनियर मतलब क्या कि एक याद, याददाश्त, याददाश्त के तौर पर लोग अपने अपने, ये बड़ा इवेंट था, इस इवेंट को याद रखने के लिए लोग इन चीज़ों को खरीदने रखे अपने अपकमिंग नेक्स्ट जनरेशन को बताने के लिए कि ये घटना सेवनटीन, 14 JULY 1789 में हो चुकी थी। तो इसलिए ये चीज़ किले को अटैक किया गया, तोड़ा गया और वहां से उसको बेचा भी गया, उसके अवशेष, दी पीसेस, फ्रेगमेंट्स, पीसेस, टुकड़ों को बेचा भी गया। ठीक है, ये चीज़ क्लियर है यहाँ तक कि किस तरह से ये चीज़ की स्टार्ट हो गई। Yes, very good, very nice. अगर आपको समझ में आ रहा है। More rioting in Paris and country. अब क्या होने लगा, पेरिस शहर में और शहर के बाहर भी दंगे फसाद होने लगे। दंगे फसाद किसने, किसके बीच? रियोटिंग बिटवीन आर्मी और लोगों के बीच में, ठीक है। कंट्री साइड मतलब वो शहर से बाहर वाला भाग जिसे हम बोलते हैं कि ग्रामीण भाग जो शहर में नहीं आता है, वहाँ पे और शहरों में अब क्या होने लगे, दंगे होने लगे। High prices of bread, bread जो वहाँ का एक सबसे महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट था, फूड था, वहाँ पे इंक्रीज हो गए थे, प्राइजेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज, टैक्सेस इंक्रीज हो गए थे। And that's why people are much more facing these problems, and that's why these things were happening in first introduction. Okay, then the question is how and why this happen, how and why did this happen, ऐसा क्यों हुआ और क्या कारण थे, ऐसा क्यों हुआ, कौन सा, कौन सी situation, why this all things happen, this things happen on 14 July 1789 event, uh, city of Paris in alarm, आतंक का माहौल फैल गया इस सुबह मॉर्निंग, सुबह सुबह 14 जुलाई। Why? Because king send the troop of army. The, uh, he, the purpose of sending army is different. उसका पर्पस ये नहीं था कि गए और लोग जाए और लोगों को मारे, बट एक रूमर फैला, एक अफवाह फैली। क्या अफवाह फैली? लोग परस्यू करने लगे, एज्यूम करने लगे कि जो आर्मी आ रही है अब वो हमें मारने आ रही है। तो लोगों ने क्या किया, इकट्ठा आ गए और अपने आप को उन्होंने क्या किया, एक सेना बनाई और उस आर्मी से लड़ने के लिए उन्होंने क्या किया, ऑफिसेस और BESTILLE FORT पे अटैक किया। अब क्यों attack, why they attack, attack on administrative offices and Bastille fort? In search of ammunition, understood, in search of animation, animation, ammunition to fight with that troops, with that army which is sent by the king. Okay, and then they, uh, destroy the Bastille fort, demolish the Bastille fort, and the Bastille despotic power as they pursue that or resume that this is a despotic power of king. ठीक है, एक ये तानाशाह का सिंबल था, तो इसलिए BESTILLE FORT को तोड़ा गया, उसके अवशेषों को, टुकड़ों को, फ्रेगमेंट्स दे सोल्ड आउट, उसे बेचने लगे। ओके, इसी तरह शहर और शहर के बाहर दंगे फसाद शुरू हो गए। ठीक है, I hope so this, uh, small concept of introduction everyone understood. सभी को ये जो हमारा छोटा सा कंटेंट था समझ में आया होगा कि किस तरह से हमारा इवेंट हो गया। ये एक इवेंट शुरू हो चुका था, ये एक घटना हो चुकी थी। अब हम क्या पढ़ेंगे हमारे first point, point number 1, unit 1 से, कि why this things were slowly slowly happen. We just saw the society, the, uh, another phase of revolution, and slowly slowly that all things that we are going to discuss. ठीक है, आज ये हमारा पहला पार्ट था। This is our first part of first topic history standard 9th, okay, the French Revolution. हम अगले पार्ट में देखेंगे किस तरह से सारी चीज़ों का एक बैकग्राउंड है और किस तरह से ये चीज़ें स्लोली स्लोली शुरू होके वापस यहीं एंड होगी।
वापस यही होगी, यही है एंड होगी, ठीक है। आई होप सो सभी को चीज़ें क्लियर है, समझ में आई होगी। तो इसी के साथ हम मिलते हैं हमारे अगले लेक्चर के लिए, अगले लेक्चर के साथ जो पार्ट सेकेंड होगा, ठीक है। तब तक के लिए thank you, thank you very much. अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखें। Take care of yourself, your family. Thank you very much, bye bye.